टोरंट पावर कार्यालय में मारपीट और तोड़फोड़ प्रकरण में इटावा के सांसद रामशंकर कठेरिया की सोमवार को जिला जज कोर्ट में सुनवाई थी, लेकिन दीवानी में हड़ताल के चलते सुनवाई के लिए 18 सितंबर की तारीख नियत की गई है।
इटावा के सांसद रामशंकर कठेरिया की सोमवार को जिला जज न्यायालय में सुनवाई होनी थी, लेकिन वकीलों की हड़ताल के चलते सुनवाई की तारीख 18 सितंबर नियत की गई है। एमपी एमएलए कोर्ट में दो साल की सजा और इक्यावन हजार रुपए से दंडित किए जाने पर सांसद रामशंकर कठेरिया ने जिला जज कोर्ट में अपील की थी। जिला जज ने अधीनस्थ न्यायालय में सुनाई गई सजा पर रोक लगाई थी। इसके साथ ही जुर्माने पर भी रोक लगा दी थी।
आज हापुड़ में जो लाठीचार्ज किया गया था वकीलों पर, उसकी वजह से आज यहाँ के अधिवक्ता कार्य से विरत हैं, इसलिए आज सुनवाई नहीं हो पाई है। अब ये सुनवाई 18 नौ 2023 को होगी।
वरिष्ठ अधिवक्ता विजय आहूजा का कहना है कि मामले में सोमवार को न्यायालय में सुनवाई होनी थी, लेकिन दीवानी में वकीलों की हड़ताल होने पर बहस नहीं हो सकी। अब 18 सितंबर को न्यायालय में सुनवाई होगी। इटावा के सांसद रामशंकर कठेरिया एक महिला के बिजली के बिल के संबंध में साकेत टोरंट पावर कार्यालय गए थे। उसी समय सांसद पर समर्थकों के साथ मिलकर अधिकारियों से मारपीट, तोड़फोड़ का आरोप लगाया गया था। यह घटना 16 नवंबर 2011 की है। इस मामले में हरिपर्वत थाने में मुकदमा भी लिखाया गया था।
इसमें टोरेंट के खिलाफ, टोरेंट के लोगों ने एक शिकायत की थी कि सांसद जी व उनके साथियों ने उनके साथ उनके ऑफिस में आकर मारपीट की थी। ये एक बिल को संबंध में लेके जो एक्सेसिव बिल था उसके सिलसिले में उनको लोअर कोर्ट से सजा हुई थी और उस सज़ा के अगेंस्ट हमने अपील प्रस्तुत की है और अपील की सुनवाई आज थी, जो कार्य के विरत होने की वजह से नहीं हो पाई है।
सांसद रामशंकर कठेरिया के मामले में पैरवी कर रहे वरिष्ठ अधिवक्ता विजय आहूजा जिला जज के कोर्ट पहुंचे और सुनवाई के लिए 18 सितंबर की तारीख नियत की गई। अपील पर जिला जज की कोर्ट ने सांसद रामशंकर कठेरिया की सजा और जुर्माने पर रोक लगाकर राहत दी। राहत मिलने पर समर्थकों ने सांसद का फूलमालाओं से स्वागत किया और मिठाई भी बांटी। Sea News के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।